Alright check it out guys, स्वागत है आपका Stone Techx में। दोस्तों आज हम कंपेयर करेंगे Realme और OnePlus की तरफ से रिसेंटली इंडिया में लॉन्च हुए दो धमाकेदार स्पेक्स वाले 5G smartphones को, जिनका नाम है Realme 13 Pro और OnePlus nord ce 4, और जानेंगे कि इन दोनों मोबाइलों के फीचर्स के अकॉर्डिंग कौन सा mobile बेस्ट होगा। सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों मोबाइलों के display के बारे में, जिसमें Realme 13 pro में आपको 6.7 इंचेस के AMOLED display देखने को मिलेगी, वहीं OnePlus nord ce 4 में आपको 6.7 इंचेस के फ्लूइड AMOLED display देखने को मिलेगी। अगर बात करें स्क्रीन डेंसिटी की तो दोनों mobile में आपको 394 ppi screen density देखने को मिलेगी। अगर बात करें screen protection की तो Realme में आपको गोरिल्ला ग्लास 7i की screen protection देखने को मिलेगी, वहीं OnePlus में आपको कोई भी screen protection देखने को नहीं मिलेगी। अगर बात करें वेट की तो Realme का वेट आपको 188 ग्राम देखने को मिलेगा, वहीं OnePlus का वेट आपको 186 ग्राम देखने को मिलेगा। तो वेट में दोनों mobile आपको एकदम सिमिलर देखने को मिलेंगे। अगर बात करें दोनों मोबाइलों के रिफ्रेश रेट की तो दोनों mobile में आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी की तो दोनों mobile में आपको फ्रंट ग्लास और बैक ऑफ फ्रेम आपको प्लास्टिक देखने को मिलेगा। अगर बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की तो Realme में आपको एंड्रॉइड 14 ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलेगा, जो कि Realme UI 5.0 पे बेस्ड होगा। वहीं OnePlus में आपको एंड्रॉइड 14 ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलेगा, जो कि कलर OS 14 पे बेस्ड होगा। चिपसेट की बात करें तो Realme में आपको Snapdragon 7s Gen 2 processor आपको देखने को मिलेगा, वहीं OnePlus में आपको Snapdragon 7 Gen 3 processor देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे परफॉर्मेंस आपको OnePlus की काफी बेटर देखने को मिलेगी। अगर बात करें दोनों मोबाइलों के ग्राफिक्स की तो Realme में आपको Adreno 710 GP देखने को मिलेगा, वहीं OnePlus में आपको Adreno 720 GP देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे गेमिंग ग्राफिक्स भी आपको OnePlus के काफी बेटर देखने को मिलेंगे। अगर बात करें कार्ड स्लॉट की तो Realme में आपको कार्ड स्लॉट देखने को नहीं मिलेगा, वहीं OnePlus में आपको माइक्रो SD card slot देखने को मिलेगा। अगर बात करें इंटरनल मेमोरी की तो Realme में आपको 128 GB, 256 GB और 512 GB के वेरिएंट्स आपको देखने को मिलेंगे। वहीं OnePlus में आपको 128 GB और 256 GB का वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। अगर बात करें रैम की तो Realme आपको आठ जीबी और बारह जीबी के वेरिएंट्स में देखने को मिलेगा, वहीं OnePlus बस आपको आठ जीबी में ही देखने को मिलेगा। अगर बात करें स्टोरेज टाइप की तो दोनों ही mobile में आपको UFS 3.1 storage type देखने को मिलेगा। और अगर बात करें कैमरा सेगमेंट की तो दोनों ही mobile में 50 और 8 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की तो Realme में आपको 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा, वहीं OnePlus में आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे सेल्फी कैमरा आपको Realme का काफी बेटर देखने को मिलेगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की तो दोनों mobile में आपको स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलेंगे और दोनों mobile में आपको 3.5 mm जैक का फीचर भी देखने को नहीं मिलेगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो दोनों mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर display देखने को मिलेगा और दोनों mobile में आपको 2.0 टाइप सी USB port भी देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इंफ्रारेड पोर्ट और NFC की तो Realme में आपको इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी दोनों के फीचर देखने को नहीं मिलेंगे। वहीं वन प्लस में आपको इंफ्रारेड पोर्ट का फीचर देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आपको एनएफसी का फीचर देखने को मिल जाएगा। और अगर बात करें दोनों मोबाइलों के बैटरी सेगमेंट की तो रियलमी में आपको पाँच हज़ार दो सौ एम एच के एल बैटरी देखने को मिलेगी। वहीं वन प्लस में आपको पाँच हज़ार पाँच सौ एम एच की एल बैटरी देखने को मिलेगी। चार्जिंग की बात करें तो रियलमी में आपको 45 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी। वही वन प्लस में आपको 100 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे बैटरी सेगमेंट आपको वन प्लस का काफी अच्छा देखने को मिलेगा। अगर बात करें दोनों मोबाइलों के कलर्स की तो रियलमी में गोल्ड, ग्रीन और पर्पल कलर्स आपको देखने को मिलेंगे। वहीं वन प्लस में आपको सिलिडॉन मार्बल और डार्क क्रोम कलर्स देखने को मिलेंगे। इंडिया में Realme 13 pro का प्राइस 26,999 होगा। वहीं OnePlus Nord CE 4 का प्राइस 24,999 होगा। तो दोस्तों ये था इन दोनों मोबाइलों का कंप्लीट कंपैरिजन। ओवरऑल देखा है तो दोस्तों कैमरा सेगमेंट आपको दोनों मोबाइल में एकदम सेम देखने को मिलेगा, लेकिन परफॉर्मेंस और बैटरी सेगमेंट आपको OnePlus Nord CE 4 का काफी बेटर देखने को मिलेगा। तो इस कंपैरिजन का क्लियर विनर होगा OnePlus nord CE 4। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।